इस चीज से होता है कि मैं बोलते हूँ कि देवरी जी का पहले सीन आ चुका है कि इस गहर में शैतानी शक्तिया आ गई है जो घर के बाकी लोगों को परिशान करें तो मैं बोलते हूँ कि अब और मन्जी मा अनविश्वास में बिलीम नहीं करते हैं तो देवरी बोलता है कि एक उपाय है या काली की नंदू से शादी करा दो तो अब इसके पहले मेरा सीन आ चुका है कि मन्जी मा को कुछ अजीब सा लग रहा है तब यह ठीक नहीं लग रहे और मुझे से लग रहे है कि देवरी जी घर में आए तब से सारी चीज़े हो रही है तो सच मुझ देवरी जी कुछ कर रहे है I think so मेरा शक उन पर जाद में यह सीन इससे शुरू होता है कि मुझे उन पर शक है और मैं बोलते हूँ कि यह पूजा में मैं और मन्जी मा नहीं आएंगे और वो बलते कि आने चाहिए और मैं अपनी जिद पेर जाती हूँ और मैं निकल जाती हूँ कि नहीं आएंगे नहीं आएंगे तो दादी जी बुलते है अचा ठीक है तो बाखे के घर वालों को लेके चलो पूजा करें और क्ली परेशानी आल या आगे आगे कोशिश करूंगी कि मैं नेना को बचा हूँ और ट्राइ तो फाइंड की यह देवरी कर क्या रहा है बिकोज आएंगे इतने क्रैकर नहीं जलाती हूँ मैं फुल जड़ी या वो ट्राइंगल जिसा जो आता है वो मैं बच्पन में छोटी थी तो तब तब जलाती थी अब आता है वो ट्राइंग पुल्शन भात है वो टाह थै को बचाश बिकोजिन यह दोलाती थी तो एप में पूरी यह दो जाता है पूरी द्रेश कर करके आप सारी धामी एंगे बच्पन मिलते हैं तो आले से वीफ सहाँ ने क्या विस थीजिए तो आपी दिवाली थी तो आह so that pollution now but enjoy your Diwali